साथियों, किसानों के लिए भी कल बजट में बहुत बड़ा ऐलान किया गया है। स्वतंत्र भारत के इतिहास में अब तक किसानों के लिए इससे बड़ी योजना कभी भी किसी भी सरकार ने नहीं बनाई है। इस योजना का नाम है पीएम किसान सम्मान निधि योजना। इसके तहत देश के 12 करोड़ से ज्यादा छोटे किसानों को हर साल, ये एक बार नहीं है, हर साल 6000 रुपया सीधे उनके बैंक खातों में ट्रांसफर हो जाएंगे। इसका मतलब हुआ कि इस योजना पर एक साल में पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का खर्च लगेगा। हमारी सरकार की तैयारी है कि किसानों को पहली किस्त हो सके उतनी जल्दी उनके खाते में जमा हो जाए। भाइयों और बहनों, इतने पैसे से हम भी कर्ज माफी का शोर मचा सकते थे, जैसे 2008-9 के चुनाव से पहले कांग्रेस ने ड्रामेबाजी की थी, कर्ज माफी की घोषणाएं की थी, हम भी कर सकते थे। लेकिन हमारी नीयत साफ है, नीति स्पष्ट है, और जिसके कारण हम किसान के हित में परमानेंट योजना लेकर के आए हैं। इस योजना से जिनको लाभ मिलने वाला है वो किसान, जिनमें से अधिकांश को कभी भी कर्ज माफी का लाभ नहीं मिला है। एक और बात ध्यान देने वाली है कि योजना वन टाइम नहीं है। अब ये योजना देश के छोटे-छोटे किसानों के साथ हमेशा के लिए रहेगी। साथियों, एक मोटा-मोटा अनुमान लगाएं तो भोले भाले किसानों को धोखा देने के लिए कांग्रेस के गणित में लगभग हर 10 साल पर एक बार कर्ज माफी का नंबर आता है।
दस साल पहले कांग्रेस सरकार ने दावा किया था कि उसने किसानों का बावन हजार करोड़ रुपए का कर्ज माफ किया। अब दस साल बाद वो फिर कर्ज माफी की बात कर रही है। वहीं भाजपा सरकार ने जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, ये जो हम योजना शुरू की है, उसके माध्यम से अगले दस साल में किसानों को सात लाख पचास हजार करोड़ रुपया मिलना तय है। अब मुझे बताइए, दस साल में बावन हजार करोड़ और दस साल में सात लाख पचास हजार करोड़, कौन सी योजना बड़ी है? पीएम किसान योजना बड़ी है कि नहीं है? किसानों का लाभ करने वाली है कि नहीं है? दूसरा, उनकी योजना का लाभ जो बड़े किसान थे, जो कर्ज ले पाते थे, ऐसे दो या तीन करोड़ों तक पहुंचती थी। हमारी योजना बारह करोड़ किसानों के पास पहुंचेगी। आप मुझे बताइए, ये बारह करोड़ वाली योजना बड़ी है कि नहीं है? वे दस साल में एक बार लेके आते थे, हम हर साल पैसे देने वाले हैं, ये बड़ा है कि नहीं है? लेकिन ये सच कोई बोल नहीं रहा है, झूठ बोल रहा है। और ये भी मत भूलिए कि जब कांग्रेस कर्ज माफी करती है तो एक तरफ छोटे किसानों का दस पंद्रह रुपये को कर्ज माफ होता है और दूसरी तरफ लाखों रुपए ऐसे लोगों का माफ कर दिया जाता है जो किसान होते ही नहीं है। अब कांग्रेस का ये जो गणित है, देश का किसान भी देख रहा है और समझ भी। और इसलिए मैं फिर कहूंगा, आजाद भारत में किसानों के लिए ये सबसे बड़ी योजना बनी है।